ये लोग सड़क पर घूमते थे, दो आदमी हमेशा एक साथ, तो मेरी माने कहा, तुमेने अपना हाथ दिखाओ, उस आदमी ने मेरी ओर देखा और एक व्यंग भरी मुस्कान दी, और सब के बारे में कुछ बताने लगा, और आप यकीन नहीं करेंगे। ये मेरे साथ हुआ, मैं सत्रा साल का था, और पूरा का पूरा नास्तिक था, किसी मंदिर में घुसना या पूजा करना, यहां तक की इतना करना भी नहीं, बस ऐसा रहता था, नहीं, चाहे जो भी हो, घर में भी, चाहे कोई त्योहार हो, मेरे माता पिता कोई पूजा कर रहे हूँ, मैं ऐसे ही खड़ा रहता था, कभी भी ऐसे नहीं, संभावी नहीं था, आप सब मुझसे कहीं बेहतर हैं, उस मामले में, कुछ जाने बिना भी आप आसानी से ऐसे कर लेते हैं, लेकिन मैं नहीं, तो मैं इस थिती में था, और मेरी मा को चिंता थी की, मेरी बड़ी बहन की शादी कब होगी, तो, दो आदमी गली में घूमते हुए आए, उत्तरी करनाटक से, ये लोग सड़कों पर घूमते थे, बहां के नीचे एक बैक दबाए हुए, दो आदमी ये हमेशा साथ में चलते थे, तो वो चले जा रहे थे, मेरी माने कहा उन्हें बुलाओ, मैं जानना चाती हूँ कि तुमारी बहन की शादी कब होगी, मैंने कहा क्या, ये आदमी आपको बताएंगे, वो बुली नहीं, तुम बुलाओ, तुम नहीं आवाज दी, और आम तोर पर भारत में महिलाएं इन लोगों को अपना हाथ नहीं दिखाती हैं, क्योंकि ऐसी घटनाएं हुई हैं, जब किसी ने किसी महिला को मंत्र मुक्त कर दिया और चला गया, शाम होते होते, ये महिला घर के सारे गहने जेवर बांद कर उसके पीछे चली गई, बिना समझे कि वो क्या कर रही है, वो बस चलती जाएगी, जैसे कि वो पागल हो गई हो, और फिर वो सब कुछ छीन लेगा, और दो-तिन दिन में वो वापस आईगी, सब कुछ गमा कर, मेरी बहन को शादी करनी है, और मैं अपना हाथ दिखाओं, बकवास है ये, मैं ऐसा कुछ नहीं करने वाला, घर पर और कोई भी नहीं है, अपना हाथ दिखाओ, मैंने सोचा चलू ठीक है, मैं इस आदमी के आज बखियां उधेर दूँगा, और अपना हाथ दिखाया, उसने मेरी तरफ देखा एक, और व्यंग भरी मुस्कान दी, मैं बस उसको घूरता रहा, मैं अपने चेहरे पर कोई भाव नहीं लाना चाहता, अगर वो कुछ अंदाजा लगाने की कोशिश भी करे तो, मैंने गा ठीक है, बताओ मुझे क्या है, और उस आदमी ने परिवार के बारे में बताना शुरू किया, छोटी छोटी चीज़ें जो कल पर सोई हुई थी, कोई उनके बारे में नहीं जान सकता, वो ये तक बता सकता था कि आज आपने नाश्टे में क्या खाया मेरा मतलब इतनी बारी की से परिवार में सब के बारे में और मैं ये सब देख रहा हूँ लेकिन फिर भी विश्वास नहीं करना चाहता ये सच है पर ठीक है कुछ तो मुझे पसंद नहीं आ रहा वो बोला उस लड़की को अभी छोड़िये आपकी दूसरी बेटी के शादी अगले माई तक हो जाएगी अगले साल 26 माई से पहले उसके शादी हो जाएगी मेरी मा बोली अरे बेवकूफ तुम दूसरी बेटी की बात क्यों कर रहे हो मेरी पहली बेटी की शादी कब होगी वो बोला और कुछ और बताने लगा और फिर वो हर किसी के बारे में बताने लगा और आप यकीन नहीं करेंगे मेरी बड़ी बहन ने कभी शादी नहीं की वो एक सन्यासिन बन गई और मेरी दूसरी बहन को शादी का कोई आइडिया भी नहीं था वो तब युनिवर्सिटी में थी और 24 माई को उसकी शादी हो गई ठीक है अगले साली और फिर मेरी माँ ने मेरे बारे में पूछना शुरू किया ये लड़का किसी चीज को नहीं मानता ये भगवान को नहीं मानता ये मंदिर नहीं आता क्या होगा इस लड़के का और तब उसने कहा 38 साल की उम्र में ये एक महान मंदिर का निर्मान करेगा मैंने कहा बक्वास है ये मैं मंदिर बनाऊँगा मैं मंदिर बनाऊँगा मैं मंदिर में गुस्ता तक नहीं मैं कहां से मंदिर बनाऊँगा मेरी मा बोली देखो ये लड़का कैसा है क्या होगा इसका क्या करेगा ये वो बोला दूसरे लोग भेड चराएंगे ये इनसानों को चराएगा मैं थोड़ा सा एक तरह से परिशान हो गया क्योंकि बन्दा वो चीजें जानता है जो मैं नहीं जानता और फिर जब मेरे भीतर चीजें खुली तो मैं खुद को पीटना चाहता था क्योंकि ये इतना स्वभाविक था ये हर समय मेरे आसपास मौजूद था और मैं देख नहीं पाया लेकिन ये आदमी जो सडकों पर घूमता है दस रुपए के लिए दस रुपए लगबग बीस सेंट्स के बराबर होते हैं ठीक है? वो उसके लिए फीस है और वो भी वो मांगेगा नहीं अगर आप उससे दस रुपए दे दें तो वो खुशी-खुशी चला जाएगा जो आदमी सुभा से शाम तक सडकों पर घूमता है दस रुपए के लिए उस आदमी ने ये देख लिया और मैं नहीं देख पाया मुझे इतनी शर्मिंदगी हुई हे भगवान जरा देखे इसे इस तर की बेहोशी है समझ रहें? पूरी मानवता की यही सच्चाई है इस तर की बेहोशी है कि जो ठीक यहीं मौजूद है आप नहीं देख पाते कोई व्यक्ती जो हर दिन 10 रुपए के लिए सड़क घूम रहा है वो देख सकता है तो जीवन वैसा नहीं है जैसा आप सोचते है यह वैसा है, जैसा यह है आपका प्रयास इसे उसी रूप में देखने का होना चाहिए ना कि निशकर्ष पर पहुँचते रहना कि यह सही है, यह गलत है, ऐसा क्यों नहीं है वैसा क्यों नहीं है बस इसे देखिए, जैसा यह है जब आप इसे वैसा देखते हैं, जैसा यह है किवल तभी आप द्वार खोल पाएंगे जीवन के और उसके परे के